हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन लेके आपके सामने आया हूँ, वो हम डिस्कस करेंगे आपका skill Test के ऊपर। और ये स्टार्ट करने से पहले अभी काफ़ी स्टूडेंट्स का रिक्वायरमेंट था, काफ़ी स्टूडेंट्स ने रिक्वेस्ट किया कि Assam Direct Recruitment के बाद अभी आपका जो DHS और आपका SSC में पहली बार अराउंड 56,000 वैकेंसी हमारा आया हुआ है। तो SSC का और DHS का हमारा ऑनलाइन क्लासेस शुरू होने वाला है। 1 सितंबर से हमारा क्लासेस वगैरह शुरू होगा। इसमें हमारा ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों चलेगा, लेकिन अभी हमारा ऑनलाइन क्लासेस शुरू हो रहा है। और जो भी इंटरेस्टेड है आप ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। इसका ऑनलाइन क्लासेस आपका रेगुलर मिलेगा और आपका यूट्यूब में भी आपका ये मैं आपका DHS और SSC का भी क्लास आपका यूट्यूब में भी आपको रेगुलर क्लासेस मिलता जाएगा। तो जो लोग इंटरेस्टेड है ऑनलाइन क्लासेस के लिए आप इस वाले कॉन्टैक्ट नंबर के साथ आप एक बार डिस्कस कर सकते हैं। तो चलिए सर, ये वाला एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था जो आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं और अभी हम आ जाएंगे आपका skill Test के बारे में, ठीक है। तो ये सेशन शुरू करने से पहले जो लोग नए हैं इस चैनल में, I welcome you all. और आने वाला जो भी नोटिफिकेशन है इसके लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आपका आने वाला क्लासेस का नोटिफिकेशन आप सबको मिलता जाए। अगर वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक और कमेंट करना ना भूलेंगे। तो चलिए सर, हम स्टार्ट कर रहे हैं आपका skill Test के बारे में। ये जो हम स्टार्ट करेंगे, हम बात करेंगे जो आपका skill Test के बारे में। ये skill Test आपका आएगा पूरा, इसका skill Test के लिए मैं आपका बात करूंगा, बस ड्राइवर पोस्ट छोड़ के बाकी सब के लिए बात कर रहा हूँ। ड्राइवर पोस्ट छोड़ के बाकी सब के लिए, ग्रेड 4 के लिए और आपका ग्रेड 3 के लिए, ठीक है। अगर आप इसका पेपर 1 बोलिए, पेपर 2 बोलिए, या फिर इसका पेपर 1 बोलिए, पेपर 2 बोलिए, जो बोलना चाहते हैं, पेपर 3, पेपर 4, जो नाम देना चाहते हैं, मैंने दोनों कैटेगरी का मैंने ले लिया skill Test. आप कमेंट में फिर अलग से डिपार्टमेंटल वाइज मत पूछिए, मैंने बस ड्राइवर पोस्ट छोड़ दिया क्योंकि ड्राइवर के लिए आपका skill Test होगा आपका ड्राइविंग, वो आपको पता है। इसका एग्ज़ाम भी अलग से हो रहा है, इसका skill Test भी टोटली अलग से होगा, ये इसके अंडर पे नहीं आता है। कैटेगरी तो वैसे ग्रेड 4 ही है, लेकिन skill Test अलग ही है। तो ये है जो skill Test जो हम बात करेंगे, तो skill Test के बारे में पहले बात करने से पहले हम डिपार्टमेंट वगैरह को थोड़ा समझ लेते हैं। सर आपको पता है कि आजकल जो आप जॉब ज्वाइन करने के बाद कोई एक डिपार्टमेंट आप ज्वाइन करेंगे, डिपार्टमेंट ज्वाइन करेंगे तो आपको पता है कि आज का जो भी डिपार्टमेंट है ना, वो सारा डिपार्टमेंट डिजिटलाइजेशन डिपार्टमेंट हो गया, आपको पता है। तो जब आप डिपार्टमेंट में जाएंगे ना, तो आप वो ग्रेड 3 और ग्रेड 4 डिपार्टमेंट में ज्वाइन करने के बाद आप काम क्या करेंगे, आप पहले वो चीज़ को समझ लीजिए।
हमारे ऑलरेडी जो स्टूडेंट्स हमने पढ़ के वो किसी डिपार्टमेंट में जाके ज्वाइन किए, हम उनसे लगातार 2 दिन बात किए, हमने उससे पूछा कि आप जो डिपार्टमेंट ज्वाइन किए उनमें वहाँ पे आप क्या काम कर रहे हो, तो उन्होंने ये चीज़ हमें बताया और उस हिसाब से हम पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस सॉल्व करके जब हमने उनके साथ डिस्कस किया तो उन्होंने हमें यह सजेशन दिया और उन्होंने जो सजेशन हमें दिया वही सजेशन हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं। सर, जो भी आप डिपार्टमेंट में जाएंगे ना तो ग्रेड 4 वालों का आपका फाइल मेंटेन करना पड़ेगा। मतलब फाइल को मेंटेन मतलब कोई भी प्रोजेक्ट वर्क होगा या फिर कोई भी डिपार्टमेंट रिलेटेड काम होगा, वहाँ पे फाइल आपको वो मेंटेन करना पड़ेगा। File maintain in the sense, पहले वो रजिस्टर होता था लेकिन अभी वो डिजिटलाइजेशन, कंप्यूटराइजेशन, कंप्यूटराइज्ड फाइल हो गया, आपको पता है। तो फाइल बोले तो क्या, जैसे मान लीजिए डिपार्टमेंट में कई मतलब कोई स्कीम चल रहा है, वहाँ पे आपको वो चीज़ आपको कहाँ पे कितना पैसा खर्च हो रहा है, किनको ये चीज़ फॉरवर्ड किया गया, वो सारा चीज़ आपको मेंटेन करना पड़ेगा। फिर आपको हायर अथॉरिटी में आपको वो रिपोर्ट फाइल आपको उनको सेंड करना पड़ेगा। ग्रेड 3 का भी वही है। ग्रेड 3 मतलब ग्रेड 4 से थोड़ा हायर लेवल में है, वो अपने इमीडिएट सीनियर के साथ वो कंसल्ट करेंगे, जो ग्रेड 4 उनको जो सेंड करेगा वही ग्रेड 3 भी उन वही चीज़ को एडिट करके वही चीज़ फिर उनको मेंटेन करके फिर वो अपना हायर अथॉरिटी के साथ वो चीज़ डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हमारा डिपार्टमेंट ज्वाइन करने के बाद एक अच्छा स्किल होना हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। डिपार्टमेंट क्या करता है, वो पहले से वो चीज़ आप बोलेंगे सर हम इसके लिए हमें skill Test क्यों ले रहे हैं, वो तो हम डिपार्टमेंट ज्वाइन कराने के बाद फिर भी वो भी तो हमें ये चीज़ सिखा सकते हैं। हाँ ज़रूर सिखा सकते हैं, लेकिन एक्चुअली क्या है, वो लोग ना एक स्किलफुल आदमी चाहते हैं, वो नहीं चाहते हैं कि कोई भी जाके वहाँ पे जाके पहुँच जाए। एक स्किलफुल आदमी अगर डिपार्टमेंट में जाएंगे तो उनके लिए एक डिपार्टमेंट चलाना, उनको सिखाना उनके लिए आसान होगा एज़ कम्पेयर टू एक एनी रैंडम गाय। तो इसीलिए पहले से वो लोग जांच करते हैं कि आप कितना स्किलफुल हो। अगर आप ऑलरेडी स्किलफुल हो तो ऑब्वियसली उनको सिखाने में उनके मेहनत कम करना पड़ेगा, उनको छटाई करने में आसान होगा, इसीलिए वो skill Test रखे हैं। तो skill Test अभी आप बोलेंगे सर अभी तो हमारा रिजल्ट नहीं आया तो हम skill Test क्यों बनाएं। जो मैं ये चीज़ आपको बोल रहा हूँ, जैसे हमारे ऑनरेबल सीएम सर ने बोले कि 1 महीने के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा, मान लिया मोटा मोटा मान लिया कि 1-1.5 महीने में आपका रिजल्ट आ रहा है, मान लिया कि आपका 1.5 महीने में आपका रिजल्ट आ रहा है, तो अगर आपका 1.5 महीने में अगर रिजल्ट आ रहा है तो अगर 1.5 महीने में आपका रिजल्ट आ जाएगा तो उसका अगला 30 डेज में, मतलब 1 मंथ 30 डेज में अगर आपका 1 मंथ 30 डेज मतलब नियर अबाउट 2 महीने में, नियर अबाउट 2 महीने में आपको skill Test के लिए आपको बुला लेगा। 2 महीने भी नहीं होगा, जैसे रिजल्ट आएगा तुरंत आपका बोलेगा आप skill Test में आ जाइए। तो उस टाइम पे आपको 15-20 दिन टाइम रहेगा और 15-20 दिन में आपका टाइम में आप skill Test अपना डेवलप नहीं कर सकते हैं। तो अभी आपका रिजल्ट नहीं आया तो कौन कौन लोग ये skill Test के लिए जाएंगे? जो जनरल कैटेगरी में है, ग्रेड 4 के लिए मैं बात करूंगा 100 प्लस के लिए, और ग्रेड 3 के लिए मैं बात करूंगा 120 प्लस के लिए। अगर SC ST है तो आप ग्रेड 4 के लिए आप 80 प्लस वाले SC ST के लिए, EWS के लिए बोल रहा हूँ, और ये 100 प्लस SC ST EWS जो भी बोली है, इसका जो हमने जो कट ऑफ का जो हमने इसका एक्सपेक्टेड क्या कट ऑफ आने वाला है, इसका फास्ट कमेंट आपका मैं आपका लिंक प्रोवाइड करा दूंगा। आप मोटा मोटा आप इसका जो कट ऑफ एनालिसिस जो होने वाला है हम आपके साथ डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो पहले आप ये चीज़ समझ लीजिए कि अगर आपका मार्क्स अगर SC ST है और अगर आप ग्रेड 4 के लिए जा रहे हैं तो SC ST with EWS PWD जो भी बोलिए 80 प्लस वाले ज़रूर आप skill Test के लिए जाइए। अभी से आप प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए ग्रेड 4 के लिए। और जो लोग जनरल है उनके लिए मैं बोल रहा हूँ 100 प्लस अगर आपका मार्क्स है 150 में तो आप skill Test के लिए ज़रूर जाइए, 135 में मतलब जो भी है। और ग्रेड 4 वालों के लिए भी मैं वही बोलूँगा, अगर आपका जनरल कैटेगरी के लिए अगर 120 प्लस है तो आप ज़रूर अभी से आप skill Test स्टार्ट कर दीजिए, बाद में आपको टाइम नहीं मिलेगा। और बाकी जो SC ST EWS PWD जो भी बोलिए, अगर उनका मार्क्स अगर 100 प्लस है तो आप अभी से आप skill Test के लिए स्टार्ट हो जाइए। तो एक ये तो आपका कट ऑफ के लिए जो ये इस कैटेगरी में जो लोग आ रहे हैं इनके लिए मैं आपको बता देता हूँ, ये सारा चीज़ है। तो ये सारे स्टूडेंट्स को मतलब सारे स्टूडेंट के साथ हमें डिस्कस करने के बाद फिर हमने ये चीज़ हमने देखा कि ये जो स्टूडेंट्स जो हमारा डिपार्टमेंट जाके ज्वाइन कर रहे हैं, वो डिपार्टमेंट ज्वाइन करने के बाद वो क्या क्या काम कर रहे हैं डिपार्टमेंट में, उस हिसाब से हमने कि वो कौन कौन सा कौन सा सॉफ्टवेयर में काम कर रहे हैं, कौन सा कौन सा एप्लीकेशन में काम कर रहे हैं, वो मैंने हम डिस्कस किया। तो उन्होंने बताया कि पहली बात आपको मतलब इंग्लिश के बात कर रहा हूँ मैं, skill Test के लिए वहाँ पे क्या आपसे पूछे कोई गारंटी नहीं है। अगर आपको इंग्लिश के लिए बोलेंगे तो वहाँ पे आपको एक रिपोर्ट फाइल बनाने के लिए बोलेंगे, कोई एक रिपोर्ट बनाने के लिए बोल देंगे। पहले भी हमारे स्टूडेंट्स ऐसे skill Test ऑलरेडी पार्टिसिपेट कर चुके हैं। तो अभी जो होगा हम सेफ साइड के लिए चलेंगे, हम रिस्क नहीं लेंगे। तो वहाँ पे आपको एक रिपोर्ट फाइल बनाने के लिए बोलेंगे। Report file in the sense, जैसे आपको टॉपिक दिया जाएगा कि जैसे कि मान लीजिए आप कहीं पे अरुणोदय का जैसे कि आपका फील्ड विजिट हो रहा है, तो कितने लोग आप पार्टिसिपेट किए हो, कितने लोगों का आपने वो फीडबैक लिया है, उसको एक रिटर्न फॉर्म में आपको लेना के लिए आपको बोलेगा। तो आपको ऐसे एक कंडीशन, एक केस दे देगा कि आपको हम एक अरुणोदय एक स्कीम के लिए हम 1 डे हम आपको एक इन्वेस्टिगेशन के लिए हम आपको भेज रहे, आप सारा दिन भर पूरा इसका इन्वेस्टिगेशन आपने किया और शाम तक आप आके डिपार्टमेंट में आप अपना रिपोर्ट सबमिट कर रहे हैं, तो मेक ए रिपोर्ट। तो रिपोर्ट फाइल कैसे सबमिट करना है वो आपको एक रिटर्न फॉर्म में आपको देना पड़ेगा, that is English. I hope आपको रिपोर्ट फाइल समझ में आ गया। ये रिपोर्ट फाइल कैसे बनाते हैं, कैसे इसका स्ट्रक्चर होता है, वो हम अलग से आपके लिए पूरा वीडियो बना के ले आएंगे। रिपोर्ट फाइल ये हमारे ऊपर छोड़ दीजिए, हम आपके लिए पूरा ये चीज़ आपके साथ वन बाई वन पूरा चीज़ हर चीज़ आपके साथ डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी ऊपर ऊपर में बता देते हैं, अभी इतना डेप्थ में नहीं जाएंगे, आपको बस पता होना चाहिए कि होना क्या है। बाकी आप यूट्यूब में गूगल में करेंगे तो रिपोर्ट फाइल कैसे बनाते हैं ऑफिशियल वो आपको मिल जाएगा वैसे भी। फिर आपको ये एप्लीकेशन लेटर वगैरह पहले पूछते थे, लेकिन अभी ये सब एप्लीकेशन लेटर वगैरह डिपार्टमेंटल एप्लीकेशन लेटर लीव वगैरह के लिए या फिर कोई काम कराना चाहते हैं, फिर हायर अथॉरिटी में कोई लेटर सबमिट करना है, तो ये एप्लीकेशन लेटर वगैरह आपका ये आपका रिटर्न फॉर्म में होता था पहले, लेकिन अभी जनरली ऐसा नहीं हो रहा है और इस बार मुझे नहीं लग रहा है कि ऐसे फॉर्मेट में दिया जाएगा, लेकिन फिर भी हम रिस्क नहीं लेंगे, हम इंग्लिश ज़रूर करके जाएंगे। रिपोर्ट फाइल और एप्लीकेशन फॉर्मेट वगैरह ये सब सारा चीज़ हम एक बार ज़रूर देख के जाएंगे। अभी आप आ जाइए कंप्यूटर skill Test, बेसिकली ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं मान के चल रहा हूँ कि अगर skill Test आपको पूछ रहा है तो इसी सेक्शन से ही वो पूछेगा। और अगर वो कंप्यूटराइज आपका डिजिटल अगर आपका प्लेटफॉर्म बना रहा है हमारा डिपार्टमेंट, और अगर कंप्यूटर बेस्ड हमारा काम हो रहा है ग्रेड 3 और ग्रेड 4 वालों के लिए, तो कौन सा कौन सा सॉफ्टवेयर में कौन सा कौन सा एप्लीकेशन में अभी हमारा स्टूडेंट्स काम कर रहे हैं, तो वो है कि आपका MS Excel is very very important. MS Excel आप जब डिपार्टमेंट ज्वाइन करेंगे तो डिपार्टमेंट में हर एक डिपार्टमेंट में जो भी आपका जो भी एरिया होगा, जो भी डिस्ट्रिक्ट में आप जाएंगे, तो वहाँ पे उस डिस्ट्रिक्ट का उस डिपार्टमेंट का सारा आपका सैलरी स्टेटमेंट आपको बनाना पड़ेगा, सैलरी स्टेटमेंट बनाना पड़ेगा। और आपको पता है कि अभी सैलरी स्टेटमेंट वगैरह सब डिजिटलाइजेशन हो गया, तो MS Excel आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए। MS Excel में आपका वो शीट वगैरह कैसे बनाते हैं, रो कॉलम कैसे सिलेक्ट करते हैं, फिर आपका रो कॉलम, फिर इसका बाद एंट्री कैसे लिया जाता है, कैसे एंट्री लेते हैं MS Excel में, कैसे एंट्री करते हैं, कैसे एग्जिट करते हैं, कैसे फाइल सेव करते हैं, कैसे फाइल को एडिट करते हैं, ये सारा एक एक चीज़ आपको रट्टा याद होना चाहिए, सेकंड में आपका होना चाहिए। पहली सबसे एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका MS Excel, वो तो आपका होना ही होना चाहिए। फिर आपका मार्कशीट भी पूछ सकता है, वो सारा चीज़ आपका यहाँ पे फिर वो आपको पूछेगा, ठीक है। फिर उसके बाद फिर हम जाएंगे तो हम आपके साथ डिस्कस करेंगे, वो है कि हमारा MS Word में जो राइटिंग वगैरह का, अब अगर आप कहीं को मतलब बहुत सारे स्टूडेंट्स अगर आपका स्टेनो के लिए कहीं जा रहे हैं तो उनके लिए आपका शॉर्ट की जो की वर्ड यूज़ होता है ना, शॉर्ट की वगैरह जो हम मतलब वो हम यूज़ कंप्यूटर पढ़ते थे जब, उस टाइम पे हमने शॉर्ट की वगैरह देखा था, वो सारा शॉर्ट की आपको रट्टा याद होना चाहिए। वो आपको पूछेंगे कि इसका फाइल को ऑटोमेटिकली सेव करने के लिए आप शॉर्ट की क्या यूज़ करेंगे, सारा आपने जो फाइल बना रखा है उसको वन टाइम कॉपी करने के लिए क्या शॉर्टकट यूज़ की यूज़ करेंगे, आपको वैसे वो पूछेंगे, ठीक है। तो वो शॉर्ट की सब याद होना चाहिए, रट्टा याद होना चाहिए, और याद करने से नहीं होगा, आपको इसका प्रैक्टिस भी करना पड़ेगा आपको, ठीक है। ये हो गया आपका MS word. फिर उसके बाद मैं आपको बात करूंगा MS PPT, MS PowerPoint presentation. आपका जो ग्रेड 2 का आपका हायर ऑफिसर जो भी होंगे, जो डिपार्टमेंट का जो आपका प्रेजेंटेशन देना पड़ेगा, वो कभी भी हायर ऑफिसर कभी वो अपना प्रेजेंटेशन नहीं बनाएगा, वो आपको खुद का आपको बना के देना पड़ेगा, क्योंकि आप रिपोर्ट फाइल बनाएंगे, आपको बेटर नॉलेज होगा ये उसी प्रोजेक्ट के बारे में। तो आपको वो बोलेंगे कि आप PPT बना के दीजिए हमें, उनको रेडीमेड PPT मिलेगा, वो जाकर प्रेजेंट करेंगे, अपना क्रेडिट ले जाएंगे। ये वही सिस्टम ही चल रहा है, ठीक है। तो MS PPT कैसे बनाते हैं, PPT का अच्छा फॉन्ट कैसे सिलेक्ट करते हैं, PPT का स्टैंडर्ड फॉर्मेट क्या होता है, वो सारा चीज़, इसका फॉन्ट, इसका प्रेजेंटेशन, इसका आउटलाइन, ये सारा चीज़ आपको अच्छे से पता होना चाहिए। उसका इसको सेव कैसे करते हैं, इसका आउटलुक, एक अच्छा आउटलुक भी होना चाहिए। जितना अच्छा आउटलुक होता है PPT का, उतना देखने के बाद इतना अच्छा लगता है हमें, है ना। तो वो हमें एक अच्छा PPT, एक बहुत एक अच्छा PPT बनाना ज़रूरी है हमारे लिए। तो और बेसिक जो कंप्यूटर, ये बेसिक कंप्यूटर के बारे में तो आपको जानना ही जानना है। बेसिक कंप्यूटर वगैरह में के लिए आपको ज़रूर ये सब सारा चीज़ यूज़ देखना है। कंप्यूटर में आपका कैलकुलेटर कैसे यूज़ किया जाता है, है ना। कंप्यूटर में नया फाइल कैसे ऐड किया है, मतलब टाइपिंग वगैरह, टाइपिंग भी आपको, आपका टाइपिंग में भी आपको ध्यान देना पड़ेगा, टाइपिंग भी आपको ठीक ठाक करना पड़ेगा। एक अच्छा स्पीड होना चाहिए आपका टाइपिंग में, ऐसा कि नहीं एक एक वर्ड देख देख के आराम आराम से शाम तक पूरा लगा के आप कर रहे हो, ऐसा भी नहीं होना चाहिए आपके पास, ठीक है। तो आपका लैंग्वेज कमांड, आपका लैंग्वेज, कोई भी लैंग्वेज है, लैंग्वेज कमांड आपका ठीक होना चाहिए। फिर ये भी जो भी आपका मतलब ये skill Test बेस्ड ये सारा और एप्लीकेशन के बारे में आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो फिर वही सारा चीज़ था कि आपका ये PPT में आपका वर्ड वगैरह में, एक्सेल शीट वगैरह में इसका डायग्रामेटिक बेस्ड डायग्राम वगैरह कैसे बनाएंगे, डायग्राम में भी आप ज़्यादा ध्यान दीजिए कि कैसे आप डायग्राम को ड्रॉ करेंगे, है ना। वो सारा चीज़, फ़ोटो एडिटिंग वगैरह इतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा हमारे लिए यहाँ पे, लेकिन फिर भी एक बार आप थोड़ा थोड़ा एक बार आप उसको चीज़ को आप एक बार ज़रूर देख के जाइए। तो ये काफ़ी स्टूडेंट्स का रिक्वायरमेंट था कि हम skill Test के ऊपर एक वीडियो बनाएं, तो हमने कोशिश किया ये कि इसके हमने आपको पूरा डिटेल्स देने के लिए कोशिश किया। और अभी मैं आपको सजेस्ट करूंगा ना कि सर जिनके पास कंप्यूटर है वो घर में ही वो प्रैक्टिस कर सकते हैं, ये सारा चीज़ आप घर में भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो। अगर आपका लैपटॉप है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक कीबोर्ड एक्सटर्नल, एक कीबोर्ड और एक्सटर्नल माउस ले लीजिए, क्योंकि वहाँ पे जो आपको डिपार्टमेंट जब आप skill Test के लिए जाएंगे ना, मुझे नहीं लगता है आपको वहाँ पे लैपटॉप वगैरह प्रोवाइड किया जाएगा, वहाँ पे आपको डेस्कटॉप मोड प्रोवाइड कराया जाएगा।
और डेस्कटॉप मोड अगर आपको प्रोवाइड करा जाएगा तो अगर आप अगर माउस और अगर कीपैड के साथ, कीबोर्ड के साथ आप कंफर्टेबल नहीं हो रहे हो तो वहाँ पे जाके आपको कीबोर्ड और एक्सटर्नल कीबोर्ड और माउस के साथ आपको दिक्कत हो सकता है। तो पहले से आप इसको एक बार जो मतलब पूरा आपके पास एक माउस और एक एक्सटर्नल माउस, अगर आपके पास लैपटॉप है तो एक्सटर्नल माउस और एक्सटर्नल मतलब कीबोर्ड आपके लिए मस्ट है। अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। और ना एक चीज़ आप ज़रूर ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, आपकी मैक्सिमम आपको अगर टेस्ट दिया जाएगा, टेस्ट के लिए 30 मिनट्स तो मैं बहुत ज़्यादा बोल रहा हूँ, स्टूडेंट्स ने बोला कि 15 मिनट टाइम देते हैं, मैक्सिमम टाइम देंगे 15 मिनट। सोचिए सर, वहाँ पे स्टूडेंट्स होंगे आपका नियर अबाउट 50,000 स्टूडेंट्स होंगे और उनको कम से कम 4-5 या 1 वीक में आपका पूरा skill Test करा देंगे आपका। और सिस्टम कितना रहेगा, कितना सिस्टम प्रोवाइड करा देंगे, 100 200, कितना स्टूडेंट्स का कितना टाइम ले लेंगे, पॉसिबल ही नहीं होगा, है ना। तो मैक्सिमम 15 मिनट आपको टाइम मिलेगा और 15 मिनट में कोई भी बना के बोलेंगे एक एक्सेल शीट बना के हमें दिखाइए, एक कंडीशन दे देंगे और बोलेंगे एक शीट बना के हमें दिखाइए। तो 15 मिनट टाइम अगर आपका प्रैक्टिस अच्छा नहीं है ना तो वहाँ पे आपका बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, है ना। तो मैं इसलिए आपको सजेस्ट करूँगा कि आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। आपके पास आप बोलेंगे फिर हम हमारा बुलावा आने के बाद हम करेंगे, सर 10-15 दिन में आपका कुछ नहीं होने वाला है, आपको थोड़ा बहुत आ जाएगा लेकिन इसका प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो आपका स्पीड अप नहीं होगा। तो मैं इसलिए अभी बोल रहा हूँ, अगर आपका मार्क्स अगर मैंने जो आपका बताया है अगर इसी रेंज में अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो अभी से आप skill Test के लिए आप शुरू हो जाइए। अगर आपके पास अगर घर में डेस्कटॉप लैपटॉप है तो बहुत अच्छा है, लेकिन मोबाइल से बिल्कुल नहीं, इसे बिग नो सर, मोबाइल से होगा क्या नहीं, बिल्कुल मोबाइल 1 किलोमीटर दूर रखिए, मोबाइल से इसका स्किल से कोई मतलब ही नहीं है। नहीं तो सब मोबाइल से कर लेते हैं, नहीं यार वो मोबाइल काउंट ही नहीं आता है मोबाइल पे, तो मोबाइल का बात ही मत कीजिए आप। और अब 15 मिनट में कोई एक स्किल दिखाना है तो आपको इस टॉपिक के ऊपर आपको मास्टर ऑफ मास्टर होना पड़ेगा, क्योंकि आप उस टाइम पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहेंगे। अगर आपके पास अगर लैपटॉप और डेस्कटॉप नहीं है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कोई भी एक कंप्यूटर सेंटर आप ज्वाइन करके आप वहाँ पे भी जाके प्रैक्टिस कर सकते हैं। 1.5-2 महीने में आपका 1000-1500 रुपये लगेगा, इसके लिए इतना पैसा नहीं लगेगा। अगर आपका कोई फ्रेंड का अगर लैपटॉप डेस्कटॉप है तो आप उनसे भी आप बोरो करके फिर आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। लेकिन इसको आप हल्के में मत लीजिए सर, हर दो आपका सिलेक्शन होने के बाद भी अगर अच्छे से प्रैक्टिस नहीं होगा तो सिलेक्शन लेते लेते आपका सिलेक्शन रुक जाएगा, क्योंकि हर दो बच्चों में से एक बच्चा उनको सिलेक्ट करना पड़ेगा। इसका मतलब दोनों में से कि आप दो अगर जाएंगे तो दोनों में से एक रिजेक्ट होना पड़ेगा, और वहाँ पे आपका बेस्ट ऑफ बेस्ट जाएंगे, वहाँ पे 12 लाख बच्चे नहीं जाएंगे, वहाँ पे 50,000 बच्चे जाएंगे, और 50,000 वहाँ पे जो बच्चे जाएंगे ना वहाँ पे आपका बेस्ट ऑफ बेस्ट स्टूडेंट जाएंगे, तो लड़ाई आपका बेस्ट ऑफ बेस्ट में से होगा। तो इसलिए आप इसको ज़रूर इसको हल्के में मत लीजिए, अभी से आप शुरू हो जाइए। आपको skill Test के लिए आपका रिजल्ट आने के बाद ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, मैक्सिमम 15-20 दिन में टाइम मिलेगा, उसमें उस टाइम पे उसके लिए कुछ नहीं होगा।
मैं आपको थ्योरी देने के लिए कोशिश करूंगा जितना हो सके हमारे साइड से। मैं आपको हर इंडिविजुअल टॉपिक के हिसाब से जो भी पॉसिबल हमारा थोड़ा बहुत ठीक है, हमारा मतलब कंप्यूटर, हमारा बैकग्राउंड, हमारा टेक्निकल था वो तो थोड़ा बहुत ठीक है हमारा कंप्यूटर नॉलेज, तो जो भी कोशिश होगा हमारे साइड से हम आपको आपके साथ थ्योरी शेयर करने के लिए कोशिश करेंगे। लेकिन ऑब्वियसली प्रैक्टिस तो नहीं करा सकते, वो प्रैक्टिस तो आपको ही करना पड़ेगा, है ना सर। तो वो सारा चीज़ आप प्रैक्टिस में शुरू हो जाइए, थ्योरी आपको मिल जाएगा, कहीं से भी आपको थ्योरी मिल जाएगा, थ्योरी का टेंशन नहीं है। टेंशन है आपका skill Test का, स्किल का डेवलपमेंट का, वो चीज़ में आप ज़रूर ध्यान दीजिए, प्रैक्टिस ज़रूर कीजिए और इसके में टाइम मत गंवाइए, अभी से शुरू हो जाइए, ठीक है सर। तो अगर आपको वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक और कमेंट ना करना भूलिए। आपका सपोर्ट ही हमें मोटिवेट करता है कि और वीडियो आने के लिए आप अपना मोटिवेशन हमारे साथ ज़रूर रखेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके आप अपना सपोर्ट हमारे साथ ज़रूर दिखाएंगे, ठीक है सर, और हमें हेल्प करेंगे इस मतलब फैमिली को आगे बढ़ाने में। चलिए इसी उम्मीद के साथ हम आपसे विदा लेते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Take care, bye bye.